अस्सलाम व्यूअर्स, मेरा नाम दानिश असगर है और मेरा ताल्लुक इलेक्ट्रो मोटर स्पोर्ट्स से है। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं तीन ओल्ड स्कूल यूनिक जेम्स जो अंडर टेन लाख फॉल करते हैं। तो आज हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से वो गाड़ियाँ रिस्टोर हुई हैं और कितनी रिलायबल हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले PakWheels का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा दें ताकि आपको ऐसी मज़े मज़े की वीडियो देखने का मौका मिलता रहे। स्टार्ट करते हैं इस गाड़ी के बारे में, बताएं कि ये एक मेक मॉडल,
ये देखें गाड़ी टोयोटा कोरोला है बेसिक, और ये 1982 मॉडल है, KE70 सीरीज़ कहलाती है और 88 की इंपोर्ट है फ्रॉम वाया जापान डायरेक्टली, और ये एसी सलोन है और ये top of the line model है इसके अंदर।
ठीक है, ओके, ठीक है, टॉप ऑफ the line होती है, बिल्कुल ऐसे ही है,
इसमें इसमें डीएक्स भी आती थी गाड़ी के अंदर, इसमें जीएल भी आई थी, इसमें जीएल सलोन भी आई थी, एसी भी आई थी, फिर एसी सलोन भी आई थी इसके अंदर।
सही है। Purchase Decision क्या था आपका?
इसको Purchase Decision कुछ इस तरह से है, पहली बात तो ये गाड़ी ऑलमोस्ट तमाम अफराद जो गाड़ियों को शौक़ रखते हैं उनमें से ये वन नाइनटीन एटी टू मॉडल जो है वो सबका ही फेवरेट है।
बिल्कुल ऐसा ही है,
अच्छा, दूसरी चीज़ इसकी मेन लेने की रीज़न ये भी थी, इसको आप इसकी ओरिजिनल कंडीशन पे ही बना सकते हैं, इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, इसको एज अ ट्रैक कार के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं।
ठीक है,
तो इसके अंदर तीनों ऑप्शंस आपके पास आ जाते हैं।
सही है, ज़बरदस्त,
पार्ट्स की अवेलेबिलिटी इसकी सबसे ज़्यादा है, तो ये टॉप ऑफ द लाइन है, तो उसमें ऑलमोस्ट नई गाड़ी के खैर बहुत सारे Features तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन मेजॉरिटी Features हैं गाड़ी के अंदर। पावर स्टीयरिंग है जो कि आपकी ड्राइविंग में बहुत हेल्पफुल रहेगा। इसमें पावर मिरर्स हैं गाड़ी के अंदर, एडजस्टेबल स्टीयरिंग या एडजस्टेबल सीट्स हैं। उस ज़माने में हाइड्रोलिक बम्पर्स भी गाड़ी के अंदर आते थे, अब तो खैर ये बम्पर्स आते ही नहीं गाड़ी के अंदर।
बिल्कुल,
फोर के Engine में आता है ये, फोर सिलेंडर तेरह सी सी Engine है ये बेसिक, और बिल्कुल सिंपल है, कार्बोरेटर बेस Engine है। होती ये पॉइंट ऑपरेटेड है, बट इसको कन्वर्ट किया गया, सी डी I पे कन्वर्ट किया for better fuel efficiency और स्टार्टिंग के लिए।
ओके गुड।
बाकी इसमें जो पावर स्टीयरिंग है वो फैक्ट्री फिटेड है, एसी जो इसमें फैक्ट्री फिटेड है गाड़ी के अंदर सारा।
हाँ, मैं वही देख रहा था, कंप्रेसर लगा हुआ है। नॉर्मली लोग लगाते नहीं हैं और अवॉइड करते हैं कि जी।
नहीं, ये इसका फैक्ट्री फिटेड एसी गाड़ी का।
अच्छा, ये Engine ड्रिवन फ़ैन के साथ है,
ये इलेक्ट्रिकल फ़ैन एक तो ड्यूरेबल भी नहीं रहते, बारिशों में अगर आप ऐसे चलाएं या आप हाईवे पे भी चलाएं, इसके ख़राब होने के चांसेस ज़रा से कम होते हैं।
ठीक है, ठीक है, हाँ
इसका जो फ़ैन प्रेशर है वो उससे बहुत ज़्यादा होता है, बिल्कुल स्पीड पे डिपेंडेंट होता है।
हाँ, वो आपकी स्पीड पे डिपेंडेंट होता है।
और दूसरा इसकी जो इसकी अपनी एक साउंड है जो इस Engine की साउंड को बहुत अच्छा करती है।
हम्म,
देखें पुराने मॉडल के Engine होते थे, ये थोड़े नॉइजी Engine होते थे, तो थोड़ा इस फ़ैन से ज़रा सा Engine जो है वो ज़रा सा साउंड हो जाता था।
हाँ, वो वो फील वो वो जो जो पुरानी गाड़ियाँ रखते हैं वो वो फील लेना चाहते हैं।
Engine की जो एक साउंड आती थी ना वो थोड़ी सी ज़रा कम हो जाती थी।
ये ये जो फील होती है पुरानी गाड़ियों की, दिस इज़ अनमैचेबल. मेरा ख्याल से आपने ये गाड़ी अगर 12 घंटे पहले भी खड़ी की है तो माशाल्लाह से जिस टच पे स्टार्ट हुई है तो आजकल नई गाड़ियां भी बड़ी मुश्किल से स्टार्ट होती हैं।
जी बिल्कुल, ये मेरा ख्याल तकरीबन आज ये राइट तकरीबन आज तकरीबन खैर दस से बारह दिन हो गए हैं गाड़ी मैंने ड्राइव नहीं की, खड़ी हुई है और मैंने आपके सामने भी गाड़ी स्टार्ट की है।
देखें कितनी ज़बरदस्त।
और आप गाड़ी का स्टार्टिंग स्ट्रोक देख सकते हैं, गाड़ी किस तरह स्टार्ट है,
तो व्यूअर्स, हम एक चीज़ तो ये अपने बात समझने की ज़रूरत है कि अगर आप गाड़ी अच्छी रिस्टोर करते हैं तो ऑब्वियसली वो आपको ट्रबल फ्री ही मिलेगी।
ट्रबल फ्री रहेगी,
माशाल्लाह से मेरा ख्याल से मैं 82 की गाड़ी में बैठा हूँ, मुझे ऐसा फील नहीं हो रहा और सिर्फ डैशबोर्ड ऐसा लग रहा है कि पुराना है, लेकिन माशाल्लाह से बहुत अच्छा और कंप्लीट रिस्टोर हुआ हुआ है और बहुत अच्छा ये वुडन वर्क इसके ऊपर हुआ है।
पुराना है।
एसी की ग्रिल्स देखें प्रॉपर तरीके से, कोई टूटी भी नहीं है, वर्किंग के अंदर है सारी चीज़ें। ओरिजिनल रेडियो इसका लगा हुआ है, मीटर आरपीएम वाला है, लाइटर है, एस्ट्रे है, देखें ये और मॉडर्न ऑप्शन भी दे सकते हैं।
इसमें आपके आपके पास कोई
यहाँ पे आप एलसीडी लगा सकते हैं, Android पैनल लगा सकते हैं, इस गाड़ी को अपग्रेड करके पावर विंडोज़ पे भी ले जा सकते हैं, सारे किस्म के ऑप्शन हैं।
एल सी डी Android लगा सकते हैं, बिल्कुल लग जाता है इसके अंदर। तो एक तो वेलवेट सीट्स इसके अंदर हैं, दूसरा ये हाइट एडजस्टेबल भी है, हाइट एडजस्टेबल भी है Driving seat.
ओके गुड, driving seat.
मैनुअल है या ऑटो?
ये मैनुअल है, manual operated height adjustable seat भी है, और इसकी बैक भी मैं चाहूँ तो यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ। इसका लेवर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है आपके पास।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, एसी वेंट्स भी आप वो हैं, आप इसको ऑफ ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से।
हाँ ये देखें, ये ये फीचर भी जो है नई गाड़ियों के अंदर ही आता है।
बाकी आपके फ्रेश एयर हैं, हीटर्स के ऑप्शन है, यहाँ पे आपके लाइटर है, स्टीयरिंग इसमें जो आपका एडजस्टेबल है, आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से।
अच्छा ये टू वे एडजस्टेबल है, four way, वन way adjustable.
ये वन वे एडजस्टेबल है, खाली अप एंड डाउन है ये इसके अंदर। और बाकी इसके अंदर जो ट्रिम्स की आप जो बात कर रहे हैं कि ये Interior तो उसका बेज एंड ब्राउन ओरिजिनली है इस मॉडल का, खाली इसकी जो ट्रिम्स हैं ये ब्लैक आती हैं, तो उसको मैंने ज़रा वुडन किया था ताकि थोड़ा सा लुक इसकी चेंज हो गाड़ी की।
लुक अच्छा और काफ़ी मैच कर रहा है आपके Interior से।
तो मैंने इसमें ये ट्रिम्स करवाई थी, ये थी इसकी जैसे गियर नॉब मैंने इसकी चेंज करवाई थी, स्टीयरिंग जो है मैं इसका पूरा वुडन मैंने करवाया था गाड़ी के अंदर।
सही, ज़बरदस्त।
एक साइड में एक बेसिक ऑप्शन है, आपके पास पावर मिरर्स हैं जो आपके बटन आप यहाँ से देख सकते हैं, इसके अंदर फॉग लैम्प है।
हम्म
तो एक बेसिक Features हैं गाड़ी के।
ठीक है, सही।
और जहाँ तक बात कंफर्ट की है तो मैंने आपको बताया कि सीट्स की वैसी बहुत कंफर्टेबल है गाड़ी की।
हाँ माशाल्लाह बैठ के बाद फील हो रहा है।
ओवरऑल बॉडी डिज़ाइन की बात करूँ तो बॉडी डिज़ाइन इस गाड़ी को इस तरह से बिल्कुल स्लीक डिज़ाइन है और ब्रॉड शेप है, तो आपको चलाने में बहुत हेल्पफुल होती है, आपको सारा नज़र आ रहा होता है।
आप इसको हाईवे पे लेके गए हैं तो क्या आप फैमिली के साथ इसको लेके गए?
सो मेनी टाइम्स, बहुत दफ़ा मैं लेकर गया हूँ, मैं फैमिली के साथ भी गया हूँ।
क्या कंफर्ट लेवल था? फैमिली ने आपको बातें तो नहीं सुनाई कि जी मुझे
नहीं, अल्लाह का शुक्र है कि मेरे पास एक से एक नई गाड़ियाँ भी हैं चलाने के लिए, बट इसका चलाने का अपना एक मज़ा है।
माशाल्लाह
और मेरी गाड़ी में अगर बात करूँ, मेरी फैमिली हो चाहे ओवरऑल और मेरे जो कलीग्स हैं वो सारे लोग हैं, तो कभी भी इस गाड़ी के अंदर बैठे हैं तो वो कहते हैं ना परेशानी का शिकार नहीं हुए, या उनको ऐसा फील नहीं हो कि ये गाड़ी आप क्यों ले आए और हमारा इसमें जो है वो जर्नी हमारा ख़राब हो गया गाड़ी का।
ख़राब हो सकता है, या किसी को डाउट होता है, जैसे हम आप पुरानी गाड़ी लेते हैं तो फैमिली में कोई ना कोई मेंबर कहता है कि जी यार ये जाएगी कि नहीं जाएगी।
तो अब आप देखें ना, आपको एक बेसिक, you right, अब आप बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे ही, बट आप यकीन करें मैं इसको बहुत ट्रबल फ्री लेके जाता हूँ। फ्यूल की मैं बात करूँ तो मैंने आपको बताया कार्बोरेटर बेस Engine है, ये फोर स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है, इसमें फाइव स्पीड गाड़ी भी आई है, फाइव स्पीड भी आई, फोर स्पीड है, मैंने इसको चेंज नहीं किया, इसको मैंने फोर पे रखा है क्योंकि ये ओरिजिनली था।
ठीक है, फाइव स्पीड भी आई है, बिल्कुल आई है। हम्म
हाँ, अगर किसी की बहुत ज़्यादा लॉन्ग रूट पे रनिंग है या उसको फाइव की रिक्वायरमेंट है तो वो फाइव इसमें अपग्रेड कर सकता है, जो कि एक बहुत चीप Price में आपको मिल जाएगा, उसका कोई इशू नहीं है।
अपग्रेड कर सकते, बिल्कुल मिल जाएगा, ऐसा ही है।
जहाँ तक फ्यूल एफिशिएंसी की बात है तो फ्यूल में गाड़ी बहुत अच्छी है, और मेन चीज़ डिपेंड करती है फ्यूल एफिशिएंसी आपकी ड्राइविंग हैबिट्स, कि आप गाड़ी चला किस तरह से रहे हैं, और ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं।
हाँ चला किस तरह है,
तो इसका जो है एवरेज एक एस्टिमेटेड जो मैं अभी गाड़ी चला रहा हूँ तकरीबन ग्यारह से बारह kilometre within city with AC इस गाड़ी का एवरेज है।
एक एक अंदाज़न आप, हाँ वो गुड एवरेज है यार,
और ये तेरह सी सी Engine है, इसमें एसी आप चलाएं ना चलाएं तो उतना ज़्यादा कोई मेजर डिफरेंस आता नहीं, एक आध किलोमीटर का डिफरेंस आता है, बट ग्यारह से बारह किलोमीटर अप टू सिटी में गाड़ी आराम से दे रही है मुझे इस वक्त।
बिल्कुल। हाँ वो इतना ज़्यादा ठीक हो गया, ज़बरदस्त हो गया, ज़बरदस्त हो गया।
ठीक है। और अगर Price की बात करें, किस Price रेंज इसके अंदर फॉल करती है? अब जैसे आपकी बड़ी माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म की रीस्टोर हुई हुई है तो।
सर देखें, इसमें बात यह है कि इस गाड़ी को बनाने में मैंने कहा ना वन टू ऑल, इसमें एक एक चीज़ जो है ना बहुत नज़ाकत से बहुत अच्छे तरीके से लगाई गई गाड़ी के अंदर, और मेजॉरिटी कोशिश ये की गई कि हर चीज़ गाड़ी की ओरिजिनल लगाई जाए, आफ्टर मार्केट या कोई भी लोकली इसमें पार्ट्स इंस्टॉल नहीं किया गया है।
ठीक है, सही है,
वैसे अगर आप एक नॉर्मली अगर रिस्टोर करना चाहते तो ढाई लाख तीन लाख में भी गाड़ी रिस्टोर हो जाती है, बट बात यह है कि मैं मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि ऐसी अगर आप कोई गाड़ी बनाते हैं तो एक बजट आपका फिक्स नहीं होता कभी भी।
बिल्कुल। पुरानी गाड़ियों में बजट फिक्स नहीं होता,
अच्छी गाड़ी बनाना बजट अगर मैं ये कहूँ कि आपका एक बजट आप फिक्स कर लें, मुझे इस Price में बनाई, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि समहाउ कभी ऐसा होता है पार्ट्स आपको नहीं मिलता, आपको सोर्स क्रिएट करनी पड़ती है तो वो महंगा आ रहा होता है।
पॉसिबल ही नहीं होता, बिल्कुल ऐसे ही है। पार्ट सोर्स नहीं होते, कुछ सामान नहीं मिलता,
कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप मंगवाते हैं आपसे खो भी जाती हैं, कुछ चीज़ें फिटिंग के दौरान टूट भी जाती हैं। तो मेरी जो सच्ची बात है, इस गाड़ी को बनाने में कॉस्ट आई थी तकरीबन साढ़े छः लाख रुपये मैंने इस गाड़ी के ऊपर स्पेंड किए हैं सिर्फ इसकी रिस्टोरेशन के ऊपर।
बिल्कुल ऐसा ही है। रिस्टोरेशन का।
बिल्कुल
अच्छा मुझे एक चीज़ बताइएगा, अगर हमारे व्यूअर्स इसमें से कोई गाड़ी देखने के बाद ले के रिस्टोर करना चाहते हैं, ये किस रेंज में गाड़ी मिल जाएगी उनको?
श्योर,
और इस लेवल की गाड़ी बनाने के लिए जैसा कि आपने बताया कि छः लाख रुपए आपके लगे हैं, और अगर वो थोड़ी बहुत और इससे नीचे लेवल पे बनाते हैं कि, कितने की मिलेगी और कितने लगेंगे?
बिल्कुल जी, बिल्कुल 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 ऐसा ही है। असल में देखें, अगर कोई इस गाड़ी का शौक़ रखता है, उसको बनाना चाहता है, तो इसमें दो चीज़ें हैं। अगर एक गाड़ी आप अच्छे फ्रेम पे लेते हैं, मैं इस बात करूँ अच्छे फ्रेम वाली गाड़ी जिसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कंप्लीट हों, फ्रेम गाड़ी का अच्छा हो, तकरीबन चार से साढ़े चार लाख रुपए तक आपको गाड़ी मिल जाती है, अच्छे फ्रेम की गाड़ी।
ठीक है,
फिर आप उस पर चाहे ढाई तीन लाख रुपए, चार लाख रुपए आप उस पर लगाएँ और गाड़ी आपकी अपनी अपने Price बजट के हिसाब से तैयार हो जाती है।
ठीक है,
थोड़ी सी अगर आप गाड़ी कमज़ोर ले लें तो आपको गाड़ी दो ढाई लाख में मिल जाएगी, पर बात यह कि जितनी गाड़ी नाजुक लेंगे तो उस पर पैसा लगाना मैं समझता हूँ बेकार है।
ठीक है, पैसा भी उतना ही लगेगा।
तो बात यह कि अगर आपकी गाड़ी का फ्रेम अच्छा नहीं है तो उस पर आप पाँच लाख या छः लाख भी लगाएंगे तो वो गाड़ी उस क्वालिटी पे नहीं आएगी।
बेसिक चीज़ तो फ्रेम आपका अच्छा होना चाहिए ताकि कुछ भी बनाने के बाद, चाहे वो प्रोजेक्ट कार हो, चाहे वो ड्रिफ्ट कार हो, चाहे वो स्टॉक कार हो, आपकी गाड़ी सीधी चलनी चाहिए, ना कि उसके अंदर।
फ्रेम अच्छा होना चाहिए गाड़ी का, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल बिल्कुल गाड़ी का फ्रेम अच्छा होना चाहिए। अब बिल्कुल ऐसा ही है, आपका फ्रेम अच्छा होना चाहिए। गाड़ी का फ्रेम अच्छा होगा तो बात ये होती है कि आप गाड़ी पे जितने भी Price आप खर्च करें, जितने पैसा आप गाड़ी पे लगाएं, वो एनहांस होती है, वो चीज़ वो निकल के बाहर आती जाती है।
बिल्कुल ऐसा, वो आपका फ़ायदा ही है उसमें। बिल्कुल ऐसा ही है। और अब हम चलते हैं इसका ट्रंक स्पेस देख लेते हैं और थोड़े से आउटर लुक्स भी इसके और एक्सप्लोर करते हैं कि आपने इसके अंदर क्या क्या काम किए हैं बाहर। Let's go.
ये ऐसी है तो इसमें ट्रंक ओपनर भी आता है और फ्यूल लिड भी इसके अंदर आती है।
इसमें ऐसे भी खुलता है।
नहीं, इसमें इस तरह नहीं है सर।
इसमें ऐसे नहीं होता। अच्छा माशाल्लाह साउंड
<laughs> हाँ, इसमें ये ज़रूर हो सकता है गाड़ी कमज़ोर हो तो आप इसको ज़रा ज़ोर से हिट करें तो हो सकता है खुद खुल भी जाए, बट इसमें सेंसर का कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है।
खुद खुल जाए। अच्छा माशाल्लाह, मेरा ख्याल से एक इकोनॉमिकल सूटकेस के जितनी तो आपने इसके अंदर वूफर पेटी लगाई हुई है, उसके बावजूद भी हमारे पास छोटे बैग्स रखने के लिए काफ़ी स्पेस है।
साउंड सिस्टम गाड़ी के अंदर लगा हुआ है, बिल्कुल ऐसा ही है। साइड्स की ऑप्शंस हैं, बिल्कुल
और मैं ये देख रहा हूँ कि अच्छा ट्रंक स्पेस ओपनर की वो लेवर भी है उसकी।
लेड है उसकी अंदर सारी। अच्छी ट्रंक स्पेस आपको गाड़ी के अंदर यहाँ मिल जाती है।
हाँ अच्छी ठीक ठाक है। आपने एलॉय रिम डाले हुए हैं इसके अंदर, तो एलॉय रिम का क्या साइज़ सिलेक्शन था और क्या आपने सोच के ये डाले, क्योंकि इसके अंदर तेरह की स्टेपनी आती है गालिबन।
देखें, इस गाड़ी के अंदर ओरिजिनल जो है वो थर्टीन का ही साइज़ आता है और मैंने इसको थर्टीन पे ही रखा हुआ है। आ, बहुत से लोग ऐसा होता है कि उसको फिफ्टीन की प्रोफाइल पे ले जाते हैं या लो प्रोफाइल पे ले जाते हैं, बट मैंने इसको नहीं किया क्योंकि पुरानी गाड़ी है, इसके सस्पेंशन ऑलरेडी स्टिफ होते हैं। तो अगर फिफ्टीन या लो प्रोफाइल पे लेके जाता हूँ उस गाड़ी को तो फिर वो और स्टिफ हो जाएगी। ये एक सौ चौदह पी सी डी के रिम होते हैं और ये ओरिजिनली ढूंढे मैंने, वन वन फोर ही ढूंढे, इसमें कोई अल्ट्रेशन नहीं की गई है। और ये मैक्सिमम साइज़ है थर्टीन के अंदर, वन एटी फाइव सेवेंटी थर्टीन की ये प्रोफाइल है और ये रोटी फॉर्म का बिल्कुल सुपर लाइट वेट रिम है ये।
ठीक है। और गाड़ी के लुक्स भी माशाल्लाह इस रिम की वजह से इतने खूबसूरत आ रहे हैं कि गाड़ी एक स्पोर्टी लुक कहते हैं ना, थोड़ा सा वो भी दे रही है। तो व्यूअर्स, जैसा कि आपने देखा कि शहबाज भाई ने 1982 की गाड़ी किस तरीके से इंपोर्ट करके और किस तरीके से रिस्टोर की है, और आप भी अपनी गाड़ी रिस्टोर करना चाहते हैं तो उसको जिससे भी रिस्टोर कराएं तो प्रॉपर तरीके से कराएं। और इस गाड़ी को परचेज़ करने के लिए, इस किस्म की गाड़ी को परचेज़ करने के लिए आप PakWheels ऐप स्टोर पे जा सकते हैं और वहाँ पे जाके गाड़ियों को सर्च कर सकते हैं कि ताकि आप भी पुरानी गाड़ी से फ़ायदा उठा सकें और उसको रिस्टोर करा के लॉन्ग लास्टिंग चला सकें। चले जी हम नेक्स्ट गाड़ी पे चलते हैं। शहबाज भाई के पास एक और कलेक्शन के अंदर गाड़ी है, तो पहले हम टोयोटा स्टारलेट पे चलते हैं। ये टोयोटा स्टारलेट 1984 है।
नहीं सर, ये 1988 मॉडल है।
गाड़ी की डील्स only on PakWheels.